चलो बेटा, सारे बच्चे चैप्टर का नाम तो डाल ही लिया होगा, पॉलिनोमियल, है ना। अब पॉलिनोमियल में हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है बच्चा, क्योंकि तुम लोग पहली बार पढ़ रहे हो, थोड़ा सा पढ़ा होगा बेटा एट्थ में, ठीक है, थोड़ा बहुत पढ़ा है। अब इसके अंदर में इतने टॉपिक हमें पढ़ने हैं, तो सारे बच्चे पहले ऐसा लिखो, पहले पढ़ना है हमें पॉलिनोमियल, ये लिखो टॉपिक्स, टॉपिक्स लिखने के बाद लिखो पॉलिनोमियल इन, इन लिख देना, इन वन वेरिएबल, है ना बेटा, polynomial in one variable, in लिखना इज नहीं है। जीरोस ऑफ अ पॉलिनोमियल, फिर उसके बाद रिमाइंडर थ्योरम पढ़ेंगे, फिर बक-, बच्चा हम लोग फैक्टराइजेशन पढ़ेंगे और लास्ट में आइडेंटिटी पढ़ेंगे, ठीक है। ढेर सारे फॉर्मूले लिख लो, पहले लिख लो, जल्दी जल्दी लिखो बेटा स्पीड में। इतने टॉपिक पढ़ने हैं पॉलिनोमियल में। कोई बच्चा बताएगा पॉलिनोमियल होता क्या है? किसी को आता हो थोड़ा बहुत, तुम नहीं बताओगे बेटा, बैक साइड से कोई बताओ बेटा, पीछे से बता बेटा पॉलिनोमियल क्या होता, चल बता बेटा।
सर पॉलिनोमियल एक ऐसा algebraic expression होता है जिसका जो एक्सपोनेंट होता है वो पॉजिटिव होता है।
वेरी गुड, चलो सही है, अब तो बता ही दिया, आप क्या बताना, कुछ नया बताओगे? अच्छा हाँ, बात एक ही है।
सर एक और उसका वन और मोर terms होता है।
सर एक और चीज।
हम्म, हम्म, एक नहीं, जरूरी नहीं होता, जरूरी नहीं, हाँ एक हो, दो हो, तीन हो, सब चल जाएगा, ठीक है।
एक या ज़्यादा क्या है?
जल्दी लिखो बेटा, पॉलिनोमियल में अगर एक टर्म, दो टर्म, तीन है, चार है, सब चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि तीन होनी चाहिए, चार होनी चाहिए, ऐसा कोई लॉजिक नहीं होता बेटा, सारी पॉलिनोमियल हो जाते हैं। तो इसको अच्छे से लिख लो, पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल पढ़ने हैं हम लोगों को। अभी तो नाइन्थ क्लास है ना, तो नाइन्थ में हमें बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना है, लेकिन हाँ ये जरूर है आइडेंटिटी बहुत ढेर सारी पढ़नी है नाइन्थ क्लास में। फिर तुम लोग रिमाइंडर थ्योरम पढ़ोगे, इसका तो बहुत यूज है आगे भी, फैक्टर थ्योरम भी पढ़ाऊंगा, ठीक है। रिमाइंडर थ्योरम, फैक्टर थ्योरम, हालांकि फैक्टर थ्योरम स्कूल में पूछी नहीं जाती, लेकिन मैं पढ़ाऊंगा बेटा।
सर रिमाइंडर और फैक्टर एक ही तो है।
एक तरीके से थोड़ा सा अलग होता है कि वो थोड़ा सा उसका कंसेप्ट चेंज हो जाता है बच्चा, ठीक है, एक ही बात होती है।
सेम बात होती है सर, जैसे
हाँ बात नहीं करो, बात नहीं करो, बात नहीं, बात नहीं करो ना। अच्छा अब चेंज करें, लिख लिया वो सारे बच्चों ने। तो पहला टॉपिक, पहला टॉपिक आता है polynomial in one variable. Heading डालने के बाद में सारे बच्चे हेडिंग ये लिखेंगे इसकी definition कि polynomials आर algebraic expression होते हैं, जिसमें क्या होता है, वेरिएबल होने चाहिए, कुछ कांस्टेंट होने चाहिए, अगर कुछ और क्या होना चाहिए, जो वेरिएबल है बेटा, वेरिएबल की पावर जो होती है, एक्सपोनेंट का मीनिंग हो जाता है उसकी पावर, तो वेरिएबल की पावर हमेशा एक होल नंबर रहना चाहिए, ठीक है। मैं कुछ एग्जाम्पल लिखता हूं, जैसे मान ले बच्चा मैंने एक एग्जाम्पल लिखा थ्री एक्स की पावर फोर प्लस X की पावर थ्री बाई टू। सारे बच्चे यहाँ देखो, लिखने पे फोकस मत करो, आयुष बताएगा बेटा ये पॉलिनोमियल है या नहीं है? नहीं है। ध्यान से देखो, ये कहता है कि जो वेरिएबल होता है वेरिएबल की पावर कैसी होनी चाहिए, होल नंबर। यहाँ पे देखना, यहाँ तो होल नंबर है, यहाँ होल नंबर नहीं है ना। होल नंबर स्टार्ट कहाँ से होते हैं अब नहीं बता, होल नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं? जीरो वन टू थ्री फोर ऐसे होते हैं ना, तो ये तो होल नंबर नहीं है बच्चा, समझ में आया? जब ये होल नंबर नहीं है, यहाँ तो है यहाँ नहीं है, तो ये पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक है। This is not the polynomial. Next, next example मैंने लिखा x की power two plus one upon x की पावर थ्री। मेरे बता पॉलिनोमियल है? ये पॉलिनोमियल नहीं है बेटा। क्यों नहीं है? ध्यान से सुनना, यहाँ x की पावर कितना है? थ्री। अगर मैं इसको ऊपर लेके आऊंगा तो x की पावर कितना बन जाएगा? माइनस थ्री। और ऐसा थोड़ी नहीं डिनोमिनेटर में चेक करोगे तुम, तो भाई चीजों को ऊपर लाके ही तो सॉल्व करोगे। तो ये भी पॉलिनोमियल नहीं है क्योंकि यहाँ एक्सपोनेंट की जो पावर है वो निगेटिव में बन जाएगी बेटा, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल ऐसे हो गए जो पॉलिनोमियल नहीं है। नेक्स्ट मैंने लिखा x की पावर टू प्लस x की पावर थ्री प्लस फाइव। बेटा ये पॉलिनोमियल है या नहीं है? ये है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना, ये तो बिल्कुल कोई टेंशन ही नहीं है, ये पॉलिनोमियल होगा। नेक्स्ट फोर्थ मैंने लिख दिया सिंपली बेटा, मैंने लिख दिया फाइव।
यस सर है। यस सर ये फाइव
ये पॉलिनोमियल है, क्यों है पता है? कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, क्योंकि इस फाइव को तुम ऐसे भी तो लिख सकते हो बेटा, फाइव इंटू वन लिख सकते हो, और वन, और बोलो नहीं बोलो नहीं, और वन को लिख सकते हो बेटा एक्स की पावर जीरो, क्योंकि किसी की पावर जीरो करते तो आंसर वन आता है। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, एक्स की पावर जीरो। तो यहाँ पे ये एक तरीके से तुम्हारा कांस्टेंट पॉलिनोमियल बन गया, ठीक है। तो ये भी एक पॉलिनोमियल होगा। अच्छा मैं एग्जांपल लिख रहा हूं सिर्फ और सिर्फ जीरो। जीरो पॉलिनोमियल है कि नहीं है? बिल्कुल है, है बेटा, ये भी पॉलिनोमियल होता है, ठीक है। एक काम करो, ये जितने मैंने एग्जांपल लिखा है जल्दी से लिखना बेटा, जल्दी जल्दी करो, बढ़िया से सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखो। तो चलो ये लिख लिया ना सारे बच्चों ने। आगे देखो, अब बात यहाँ से स्टार्ट होती है। ये वैसे तुम लोगों ने एट्थ में पढ़ा होगा, पढ़ा था पक्का, तो मैं नहीं लिखा रहा ये। इसमें क्या है, types of polynomial based on number of terms. अगर किसी में बेटा एक टर्म है तो उसको क्या बोलते हैं, मोनोमियल। अगर मैं एग्जांपल लिखना चाहूं तो क्या हो जाएगा, फाइव एक्स। अगर दो टर्म लिखनी है, मैंने लिखा five x square plus two. अगर तीन टर्म लिखनी है बेटा, three x cube plus two x square plus eight, कुछ भी लिख दो बेटा, पॉलिनोमियल है, कुछ भी एग्जांपल ले सकते हो।
Two x
समझ में आ गया?
sir polynomial
क्या ऐसे तो ढेर सारे होते, कोई जरूरत नहीं उनको जानने की, समझ में आया? तो बेटा एक चीज समझ में आ गया ये, तो ये बनाना चाहो तो टेबल बना लो। इसमें क्या है, अगर बाइनोमियल, बाई, बाई का मीनिंग होता है टू, तो जिसमें दो टर्म होती है बाइनोमियल बोलते हैं। ट्राई का मीनिंग होता है बच्चा तीन, तो जिसमें तीन टर्म होती है ट्राइनोमियल बोलते हैं। मोनो, जिसमें एक टर्म होती है तो मोनोमियल होता है, ठीक है। पॉलिनोमियल में क्या होता है, पॉलिनोमियल में मैनी टर्म्स जिसमें आ जाएं वो उसको पॉलिनोमियल बोलते हैं। लेकिन पॉलिनोमियल का हमने क्या एग्जाम्पल और दिया है, अलग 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 भी, अगर मान लो किसी में तीन भी है तो उसको भी हम लोग पॉलिनोमियल बोलते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बच्चा। तो टेबल बना लो यार, बना लो, अच्छा रहेगा। एक नंबर का क्वेश्चन आ जाता है ना कभी कभी, बना लो बेटा।
सर ये टेबल बनाना एग्जाम में आएगा?
बनाने को नहीं आता है, बनाने को क्यों आएगा ये, कभी बनाने को नहीं आता है, लेकिन याद रहेगा ऐसे, ठीक है, इसलिए लिख लो बेटा, जल्दी करो, नेक्स्ट करते हैं। हम लोग वेरिएबल की पावर चेक करते हैं, ना कि कांस्टेंट की पावर। अगर कहीं लिखा हो, मान लो थ्री की पावर थ्री बाई टू लिखा है, तब भी ये क्या रहेगा, कांस्टेंट ही पॉलिनोमियल रहेगा। हम लोग सिर्फ वेरिएबल की पावर चेक करते हैं। अब बेटा सुनो आगे, अब यहाँ से चीज़ें इंपॉर्टेंट स्टार्ट होती हैं। आज लिखने का काम थोड़ा सा ज़्यादा है। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट होता है डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल। तो एक काम करोगे, डिग्री का मीनिंग बेसिक क्या होता है, डिग्री होता है हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल को बच्चा हम डिग्री बोलते हैं, हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल को डिग्री बोलते हैं। अब उसमें यही दे रखा है कि जिसमें वन वेरिएबल होता है तो जिसकी हाईएस्ट पावर होती है उसको बच्चा हम लोग क्या बोलते हैं, हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल को डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल बोलते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है जिंदगी में कि एक से ज़्यादा वेरिएबल आ जाते हैं और वो मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं वेरिएबल, तो उस केस में डिग्री कैसे डिसाइड करोगे? तो उस केस में डिग्री ऐसे डिसाइड करनी है कि जो वेरिएबल हैं उनकी पावर को अलग-अलग दोनों की डिग्री को ऐड कर लो, ऐड करके जिसका सम सबसे ज़्यादा आएगा वही डिग्री हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, पहले एक काम करो, ये दो definition लिखो तो बेटा, फिर मैं एग्जांपल देता हूँ, जल्दी से लिखो तो। ये दो definition लिखो, नीचे वाले पॉइंट मत लिखना अभी, और नीचे वाले भी लिख भी लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये definition लिख के नीचे वाले पॉइंट लिखो, फिर क्वेश्चन करते हैं, जल्दी लिखो। अगर तुम लोगों ने लिख लिया तो ध्यान से सुनना, लिख ले बेटा हिमांक, लिख लो, लिख लो अच्छे से। <clears throat> अब मैं कुछ एग्जाम्पल लिखूंगा, तुम लोग उसके आंसर बताओगे छोटे छोटे। मान ले बच्चा मैंने पहला सवाल लिखा, नहीं मैं आगे क्वेश्चन है इसमें स्लाइड में होंगे, लिखो find the degree of the following. और पहला सवाल find the degree of the following में पहला सवाल, अगर मैंने लिखा बेटा एक पॉलिनोमियल लिखा कोई three x cube plus two x square, और मैंने बोला डिग्री बताओ, अर्जुन बता डिग्री क्या होगी।
मेरे को समझ नहीं आया।
डिग्री की definition पढ़ना एक बार बेटा, जल्दी पढ़ो।
सर किस मैंने definition नहीं लिखी मैंने तो लास्ट के आपने नोट पे दो पॉइंट्स बताए।
Definition क्यों नहीं लिखी? लिखा करना बेटा, जो भी लिखा है सब कुछ लिखना है, छोड़ना कुछ नहीं है। अब लिखोगे नहीं तो तुम्हें समझ में कहाँ से आएगी। अब अभी लिख लो, डिग्री की definition होती है हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल, लिखो जल्दी, एक लाइन में लिख लो। चल बेटा आंसर बता।
सर थ्री होगी।
ईशान कितनी होगी? ईशान नहीं सॉरी, आदित्य कितनी होगी? थ्री होगी। बहुत आसान है, डायरेक्ट सवाल है। इसकी जो डिग्री होगी बेटा, डिग्री होती है हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल। यहाँ वेरिएबल क्या है? एक्स। एक्स की हाईएस्ट पावर यहाँ से थ्री है, यहाँ टू है, तो थ्री आंसर हो गया। ठीक है, आगे सुनो, आगे सुनो। दूसरा क्वेश्चन, मैंने बोला थ्री एक्स की पावर फाइव प्लस एक्स की पावर माइनस थ्री। अब रुको, अब मेरे को डिग्री बताएगा। चलो अर्जुन बता डिग्री।
सर फाइव
अच्छा ये लड़का कह रहा है डिग्री फाइव होगी। पहली बात तो ये बताइए पॉलिनोमियल है क्या?
नहीं पॉलिनोमियल
तो पॉलिनोमियल ही नहीं है तो डिग्री कैसे चेक करोगे? समझ में आ गया? अगर तुम मान लो किसी पे कार कोई सही करता हो, उसके पास किसी पेशेंट को लेके चले जाओ कि नहीं नहीं इसकी टांग टूट गई सही कर दो, नहीं कर पाएगा ना। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे हम लोग पॉलिनोमियल की डिग्री बताते हैं, पॉलिनोमियल ही नहीं होगा तो डिग्री कैसे बता सकते हैं? लॉजिक समझ में आ रहा है? तो पहले डिग्री अगर बतानी है तो ये इसका होना क्या जरूरी है, ये पॉलिनोमियल तो होना बहुत जरूरी है ना बेटा। तो हम लोग क्या लिखेंगे, degree not defined, degree not defined.
Sir ये नहीं लिखेंगे it is not a polynomial.
Polynomial नहीं है ना, not a polynomial, तभी तो डिग्री नॉट डिफाइंड है। ये आंसर, ये ऑप्शन आता है तो ये वाला टिक करना होगा, डिग्री नॉट डिफाइंड। ठीक है, डिग्री नॉट डिफाइंड उसी की होगी जो पॉलिनोमियल नहीं होगा। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, मैंने लिखा four x cube plus one upon x. अब मेरे को सबसे लास्ट में बच्चा तुम बताओ डिग्री बताओ इसकी। ये डिग्री, ये पॉलिनोमियल है क्या? पॉलिनोमियल ही नहीं है। क्यों नहीं है पॉलिनोमियल बेटा? क्योंकि देखो यहाँ पे x की पावर वन है, कुछ नहीं लिखा, इसका मतलब वन है। अगर मैं इसको ऊपर लेके आऊंगा तो x की पावर कितना बन जाएगा, माइनस वन, और माइनस वन बन गया, इसका मतलब तो वो पॉलिनोमियल ही नहीं है। और जब कोई पॉलिनोमियल नहीं है तो डिग्री नॉट डिफाइंड, तो इसका आंसर भी क्या होगा बेटा, डिग्री इसकी होगी degree not defined, degree not defined. Next question number fourth, चलो इसका बताना है, और कौन बताएगा बेटा?
चलो हिमांक बताएगा, ट्राई कर बेटा,
Sir six.
राइट आंसर है। याद रखना बेटा, ये जो क्वेश्चन मैंने दिया है ना, इसकी डिग्री फोर नहीं होगी। इसमें केस में क्या है, डिफरेंट डिफरेंट जब वेरिएबल होते हैं, जब डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल होते हैं तो दोनों की डिग्री ऐड हो जाती है डिग्री के केस में। जैसे यहाँ पे इसकी डिग्री कितनी है बच्चा, तीन, और इसकी भी थ्री है, तो थ्री और थ्री कितना हो गया, टोटल डिग्री कितनी हो गई यहाँ से, टोटल डिग्री बेटा सिक्स हो गई। कि
Sir four भी तो है वहाँ।
मल्टीप्लीकेशन वाले में, प्लस वाले को नहीं बेटा, मल्टीप्लीकेशन वाले को देखते हैं। तो यहाँ से डिग्री फोर सिक्स आ रही, यहाँ से डिग्री कितनी आ रही बेटा, फोर आ रही है, तो हाईएस्ट कितनी है, सिक्स है ना, तो हमें आंसर इसका लिखना पड़ेगा degree equal to six, degree equal to six. Next question number five, मैंने लिखा x की पावर थ्री, y की पावर टू, x की पावर फोर, y की पावर टू प्लस x की पावर फाइव, और मैंने बोला कि बताओ इसकी डिग्री क्या होगी। पहले क्वेश्चन लिखो, पहले सारे बच्चे क्वेश्चन लिखो, फिर उसके बाद डिग्री के बारे में हम लोग सोचेंगे।
Last one.
लास्ट वाला, लास्ट वाला कितना, दो बच्चों का, तीन बच्चों, चार बच्चों का आंसर आ रहा है। तुम बता बेटा,
Six.
राइट आंसर है। देखो कैसे बताया, इस बच्चे ने देखा यहां से डिग्री कितनी आ रही थी,
Five.
यहां से कितनी आ रही थी, सिक्स। देखो यहां से तो फाइव आ रही डिग्री, यहां से सिक्स आ रही, यहां से फाइव आ रही, तो हाईएस्ट कितनी हो गई, सिक्स। तो मैं डिग्री बताऊंगा इसका correct answer, degree equal to six is the right answer, degree equal to six. एक काम करो सारे बच्चे इतना करो तो जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन करते चलो। ये एक एक चीज नोटबुक में लिखोगे है ना, हवा में नहीं करोगे कोई भी चीज। उसके बाद मैंने लिख दिया, सपोज यहां लिखा बेटा मैंने टू, और मैंने पूछा डिग्री बताओ, सिर्फ टू लिखा, बता
One. Zero.
जीरो होगी, जीरो होगी, गलत बोल दिया तुम लोगों ने। देखो बेटा इसको टू को मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं बेटा, टू इंटू एक्स की पावर जीरो, क्योंकि टू इंटू वन लिख सकता हूं और वन को लिख सकता हूं एक्स की पावर जीरो। तो यहाँ डिग्री कितनी आ गई इस क्वेश्चन की, इस क्वेश्चन की जो डिग्री है बेटा वो जीरो निकल के आ गई है, जीरो निकल के आ गई है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, मैंने जीरो लिखा, इसकी डिग्री बताओ, गलत आंसर।
Sir Defined. Not sir zero.
सुनो बेटा,
Infinity. Not defined. Infinity.
इन्फिनिटी नहीं बोलते हैं, ध्यान से सुनना, अब ध्यान से सुनो, बातें नहीं, चिल्ला मत, मत बोलो ना बेटा, वन टू थ्री पागल की तरह कर रहे, मत बोलो ना, चुपचाप सुना करो ज्यादातर। जब एक बार मौका मिलता है ना बोलने का तब बोला करो, पीछे से ऐसे नहीं बोलना है।
जीरो लिखा। जीरो को लिखने का तरीका मेरा देखना, डिग्री बताने का क्या होगा। मान लो इस बच्चे ने सोचा कि सर मैं लिखूंगा जीरो इंटू एक्स की पावर वन, क्योंकि जीरो इंटू एनीथिंग तो जीरो ही रहता है, तो इस केस में डिग्री कितनी हो रही बेटा, वन। एक दूसरा बच्चा कहता है कि मैं लिखूंगा जीरो इंटू एक्स की पावर टू, तो उस बच्चे के हिसाब से डिग्री टू हो रही है। तब तक ये बच्ची कहती है कि मैं तो लिखूंगी कि जीरो इंटू एक्स की पावर थ्री, तो डिग्री कितनी हो रही, थ्री, क्योंकि जीरो इंटू एनीथिंग करोगे तो आंसर तो जीरो ही आना है। तो यार ऐसे तो तुम लोग जितने बच्चे बैठे हो सबके हिसाब से अपने मर्जी से एक्स की पावर चिपकाते रहोगे, डिग्री बदलती रहेगी, तो ये तो दिक्कत है ना। तो इसका मतलब है इस ये चीज डिफाइन नहीं हो रही, इस केस में हम लिखेंगे डिग्री नॉट डिफाइंड। समझ में आ गया? तो जीरो के लिए अब यहाँ आ जाओ सारे बच्चे, यहाँ देखो, अगर थोड़ा भी तुमने दिमाग लगाया होता, यहाँ मैंने क्या लिखा था, degree of a zero polynomial, zero polynomial is not defined. Last वाला पॉइंट यही था कि जीरो पॉलिनोमियल अगर होता है तो उसकी डिग्री डिफाइन ही नहीं होती है। और degree of, degree of a non zero constant polynomial, constant polynomial की डिग्री क्या होती है हमेशा जीरो। जैसे मैं बोलूं फाइव की डिग्री क्या है, जीरो, टू की डिग्री कितनी है, जीरो, थ्री की कितनी, जीरो, रूट सेवन की कितनी है, रूट सेवन की डिग्री कितनी होगी, एक कह रहा नॉट डिफाइंड। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, पता नहीं क्या सुन रहे हो तुम लोग।
Zero.
इसकी डिग्री क्या हो गई, इस, <laughs> इसकी डिग्री नॉट डिफाइंड, इनफाइनाइट नहीं बोलो, इज नॉट डिफाइंड, ठीक है।
सर डिग्री इनफाइनाइट भी कह सकते
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अगर एट्थ मैंने लिखा रूट इलेवन, इसकी डिग्री क्या होगी, जीरो ही होगी, क्योंकि रूट इलेवन, ये मत देखो कि यहाँ इसकी पावर वन, इसकी पावर सोचो, ये मत, क्यों कांस्टेंट की पावर कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, वेरिएबल की पावर होल नंबर रहनी चाहिए, और यहाँ वेरिएबल दिख ही नहीं रहा तो कांस्टेंट पॉलिनोमियल है बेटा, तो इसकी डिग्री जीरो।
Zero.
कांस्टेंट की डिग्री हमेशा जीरो होती है, चाहे वो कांस्टेंट की शकल कितनी भी गंदी क्यों ना हो, ठीक है।
Sir two raised power five
हाँ भाई कुछ भी हो क्या फर्क पड़ता है, टू क्या है, टू तो तुम्हारा कांस्टेंट नंबर है, कांस्टेंट नंबर की पावर कुछ भी कर दो कोई फर्क नहीं पड़ता। डेफिनेशन कहती है कि जो वेरिएबल होता है वेरिएबल की पावर होल नंबर रहनी चाहिए, ठीक है। सारे बच्चे जल्दी से लिखो। तो अब डिग्री का क्वेश्चन अगर तुमने गलत किया एग्जाम में तो समझ लेना।
पावर और डिग्री में क्या
देख बेटा है क्या सीन यहाँ पे, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे जो हाईएस्ट जो पावर होती है ना उसी को बच्चा हम लोग डिग्री बोलते हैं, ठीक है। जो हाईएस्ट पावर होती है ना वेरिएबल को उसी को डिग्री बोल रहे होते हैं, याद रखो ना। अभी डेफिनेशन क्या लिखाई थी मैंने, थोड़ा पीछे चलते हैं। हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल को ही डिग्री कहते हैं, तो कोई नई चीज नहीं है, ठीक है। जो हाईएस्ट पावर होती है उसी को बच्चा हम लोग डिग्री कहते हैं। अब मैं बेटा ये चेंज कर दूं टॉपिक, आगे बढ़ते हैं।
सर एक डाउट था।
हाँ जल्दी बोलो।
सर अगर फॉर एग्जांपल लिखा है x to the power three y to the power two और उसके बाद ब्रैकेट ओपन एक्स वाई to the power of.
पहले सॉल्व करेंगे तब, अरे पहले सॉल्व करेंगे बेटा इसको, पहले सॉल्व करेंगे, समझ में आ गया? जो तुम बोल रहे हैं ना कि कहीं ऐसे लिखा है कि मान लो x की पावर टू वाई की पावर थ्री ब्रैकेट में x प्लस वाई भी लिखा हुआ है, ऐसे डायरेक्ट डिग्री नहीं बता सकते हो, पहले सॉल्व करोगे उसके बाद डिग्री बताओगे, ठीक है? पहले मल्टीप्लाई करोगे इसका इसमें, इसका इसमें, तब बोलोगे। चलो आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। अब बात आती है, तुम लोगों ने समझ लिया कि भाई डिग्री कोई चीज होती है, डिग्री क्या होती है, हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल होती है। तो डिग्री के बेसिस पे हम पॉलिनोमियल को भी डिफाइन करते हैं। जैसे कोई पॉलिनोमियल है जिसकी डिग्री अगर जीरो है, डिग्री अगर जीरो है तो उसको बच्चा हम लोग कांस्टेंट पॉलिनोमियल बोलेंगे। अगर एग्जांपल लिखो तो फाइव लिख दो, ठीक है। अगर कोई लीनियर है, लीनियर की डिग्री वन होती है, कोई एग्जांपल लिखो तो टू एक्स लिख दो, लीनियर ही तो है। अगर तुम्हें क्वाड्रेटिक लिखना है तो क्वाड्रेटिक में कितनी टर्म होती है, क्वाड्रेटिक में डिग्री कितनी होती है बेटा, दो डिग्री होती है, तो ऐसे लिख दो two x square plus three x plus five, कुछ भी लिख दो बेटा। अच्छा डिग्री अगर थ्री करनी है तो एक्स की power three plus two x square plus five, five x लिख दो माइनस वन। मजेदार बात यह है अगर कोई क्यूबिक पॉलिनोमियल है तो डिग्री कितनी होनी चाहिए, तीन। कोई क्वाड्रेटिक है तो डिग्री कितनी होनी चाहिए, दो।
सॉरी दो। सर बाय क्वाड्रेटिक।
ये बाई क्वाड्रेटिक खा के आया है नाश्ते में। क्यूबिक के लिए डिग्री तीन, क्वाड्रेटिक के डिग्री, डिग्री टू, लीनियर के लिए डिग्री वन। हम लोग जो पढ़ेंगे, हम लोग सारा का सारा पढ़ते हैं बेटा, ज़्यादातर वो क्वाड्रेटिक चीज़ें पढ़ रहे होते हैं, ठीक है, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक पढ़ते हैं। चलो एक काम करो, ये जल्दी से ये टेबल बनाओ, उसके नीचे एग्जाम्पल लिख लो। ये सारे के सारे ये बच्चा एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, बहुत ढेर सारे एग्जाम्पल बन सकते हैं। अगर ये भी लिख दे रहे तो ये भी कोई ख़राब नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है। जल्दी से लिख लो बच्चा लोग, इसके बाद आगे बढ़ते हैं।